पुतन का सबसे एक खतनाख हिटमैन अब जेलन्सकी के कबजिबे है और रिपोर्ट ये है कि जेलन्सकी ने इस्राइल के बड़े अधिकारियों को इस हिटमैन की पूरी डिटेल दे दी है जेलेन्सकी के इस कदम से पुतन बहुत ज्यादा गुस्ते में है क्योंकि इस तरह यूक्रेन की युद में इरान के बाद उसके सबसे बड़े दुश्मन इसराइल की भी अब एंट्री हो गई है पुतिन ने फिर हमला किया बखमूत में ही नहीं दूसरे इलाकों में और वो भी एक दो नहीं पुतिन ने पंद्रा ड्रोन फायर किये लेकिन जेलिंस्की की फौच का दावा है कि इन में से 13 ड्रोन मार गिराए इस सभी इरान के बनाय हुए ड्रोन थे जिन्होंने पहले कीव से लेकर खार कीव और जापरिजिया से लेकर मारियो पूल में तबाही मचाई है ये इरान के ऐसे ड्रोन है जो बम की तरह बरसते हैं और पुतिन हमला करके जेलिंस्की को बार-बार दिखाते हैं कि युद में कैसे ड्रोन से बम बरसे ये बम बरसाने वाला सबसे बड़ा हत्यार है शाहिद 136 जिसे पुतिन का सबसे खतरना हिटमेन कहा जाता है यही ड्रोन है जिसे पुतिन की फोज हुन की होली खेल रही इसका तаргет युक्रीन की फोजे उसके वोजे जहां जेलंस्की अपीड़ते हुए लीड़ी बम बाता है लाती है बाता है झालो है बlів कर द्री बेपला से जालों की फुमें की है बाता है बाता है भीड़ी बीश्ड़ाशन है जाल की बाता है द्रोन से यूपरेन की हालत खस्ता हो चुकी है। और ये ड्रोन पुतिन के लिए गेमचेंजर साविध हुए। पुतिन के हिटमैन नई और खतनाक धार वाले अपगरेड के साथ और पावरफुल बनते जा रहे हैं। ये पुतिन के ऐसे हिक्मैन है जो भी उक्रेन की फौच को पिगला कर मार रहा है पुतिन के हिक्मैन को और पावर्फुल बनाया है इरान ने क्योंकि इरान अब जो शाहिद 136 का मिकाजे ड्रोन सप्लाई कर रहा है उसका बस एक ही मकसद है वो ये कि जब कभी भी या आत्म घाती ड्रोन जेलन्सकी के बंकर से टकराए तो उसे पिगला कर रख दे पुल मिलाकर रूस का मेसिज बहुत साफ है कि पुतिन अब दुश्मन को पिगला कर मारेंगे वो 0% रहम दिखाएंगे और इसके लिए उनका सबसे बड़ा हत्यार एक बार फिर शाहिद ड्रोन साबित होगा जिसे इरान ने और भी घातक बना दिया है शाहिद 136 ड्रोन ने इस युद में उस वक्त बाजी पल्टी जब लग रहा था कि पुतिन के हवाई हमले कमजोर साबित हो रहे है तब ये ड्रोन पुतिन के लिए ऐसा पावर प्लस वाला टॉनिक बन कर आया कि जेलन्सकी की फौज के परखच्चों उगने लगे ये ड्रोन एक हजार से दो हजार किलोमीटर की रेंज तक वार करता है और अभी युक्रेन के लिए ये सबसे बड़ी देशत बना हुआ है आथ ये सवार थे सब्सक्रावन सब्सक्रावारर के ओरें जाड नwno ए legislation श리्नห even il इस बीज जेलिंस्की ने इरान के गिराए गए ड्रोन को इसराइल भेजने की तयारी कर ली है इसराइल इरान का सबसे बड़ा दुश्मन है और जेलिंस्की को लगता है कि दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है 21 परवरी को जब इसराइल का एक डेलिगेशन युपरेन आया तो जेलेंस्की ने उनको इरान के दो ड्रोन दिखाए एक है शाहिद 136 और दूसरा है महाजर 6 साथ में कायम 5 मिसाइल भी दिखाई